नमस्कार साथियों, जय हिंद, जय भारत, स्वागत है आप सभी का All Exam Place पर। मैं हूं रोहित खेरा। दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे DSP RADIO का न्यू सिलेबस क्या है। कि पहले सिलेबस में लगभग 11 यूनिट्स थी, कुछ टॉपिक्स नहीं थे, कुछ टॉपिक यहाँ पे ऐड किए गए हैं, कुछ टॉपिक हटाए गए हैं। पूरा डिटेल सिलेबस यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं शुरू से आखिरी तक। 90% ओल्ड और पहले का जो सिलेबस था सेम है लगभग अभी के सिलेबस से, लेकिन 10% जो चेंजेस हैं वो आपको पता होने चाहिए, मे बी वहाँ से क्वेश्चन आपको आ जाए। चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। सबसे पहले दोस्तों आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। ऐप पे आपको DSP RADIO की टेस्ट सीरीज और DSP RADIO का कोर्स जो कि बहुत बढ़िया ऑफर में चल रहा है वो भी मिल जाएगा। इसके साथ साथ दोस्तों अगर आपको कोई डाउट लगता है तो आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे, और अपने डाउट मुझे व्हाट्सएप पे भी आप पूछ सकते हैं रिगार्डिंग एग्जाम। कोई भी डाउट हो तो आप व्हाट्सअप कर दीजिएगा। इसके साथ साथ बहुत बढ़िया ऑफर चल रहा है, 5 तारीख तक केवल और केवल कंप्लीट को DSP RADIO का पच्चीस सौ रुपये मिलने वाला है। टेक्निकल नॉन टेक्निकल दोनों आपको मिलने हैं, टेस्ट सीरीज मिलने वाली है, सब कुछ इंक्लूड है। टेस्ट सीरीज लेना चाहते हैं तो टेस्ट सीरीज आपके लिए फाइव हंड्रेड रुपीज़ ओनली है ना, तो टेस्ट सीरीज भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए सबसे पहले बात करते हैं एग्जाम पैटर्न की। तो आप सभी वाकिफ हो गए एग्जाम पैटर्न से। इसमें दो सेक्शन होंगे। पहला सेक्शन जो रहेगा जिसमें एमपी जीके रहेगा, साथ में आपका नेशनल इंटरनेशनल करंट अफेयर रहेगा, कंप्यूटर IT technology वाला पार्ट रहेगा और स्पोर्ट्स रहेगा। इसके 50 क्वेश्चंस होंगे और पर क्वेश्चन 3 मार्क्स का होगा तो 150 मार्क्स का होगा सेक्शन ए। फिर आता है आपका इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन का, जिसमें 100 क्वेश्चंस होंगे, 3 मार्क्स का एक question, total 300 marks, total paper 3 hour का होगा जो कि होगा 450 मार्क्स का। 450 के बाद आपका मेरिट बनाई जाएगी और इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। वैकेंसी का थ्री टाइम्स, थ्री टाइम्स बुलाया जाएगा इंटरव्यू के लिए। याद रखिएगा जो भी वैकेंसी है उसका 3 टाइम्स आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। इंटरव्यू 50 मार्क्स का होगा, कोई भी मिनिमम मार्क्स नहीं यहाँ पर, कुछ भी आप मार्क्स लाओ कोई दिक्कत नहीं, क्वालिफाइंग है, नहीं है बेसिकली आपका। आपको अगर 10 मार्क्स भी मिलेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। टोटल आपका 500 का टोटल एग्जाम होगा, ठीक है। तो ये तो एग्जाम पैटर्न है और आप सभी को पता है, मैंने अभी बताई दी है पहले सेक्शन से 50 क्वेश्चन, दूसरे सेक्शन क्वेश्चन 3 मार्क्स का एक क्वेश्चन रहेगा, है ना। नेगेटिव मार्किंग याद रखिएगा, 1/3 की नेगेटिव मार्किंग है, एक तिहाई की नेगेटिव मार्किंग है, याद रखिएगा, और उसी हिसाब से पेपर अटेम्प्ट कीजिएगा क्योंकि नेगेटिव मार्किंग है यहाँ पर, है ना। इसके बाद इंटरव्यू 50 मार्क्स का होगा, इसमें वही लिखा गया है कि न्यूनतम सारणी निर्धारित नहीं किया गया, तो इंटरव्यू में मिनिमम मार्क्स भी मिले, कोई दिक्कत नहीं है, रिटर्न में अच्छा होना चाहिए। चलिए इसके बाद ऑफलाइन पेपर होगा आपका। पहले जब था ये, जब नोटिफिकेशन आया था तब ऑनलाइन था, लेकिन अब इसको ऑफलाइन कर दिया गया, तो ऑफलाइन के हिसाब से आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा, ओएमआर शीट लेके बैठ के प्रैक्टिस कर लीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा बाकी चीजें आपने देखी ली, मैं आपको अब यहाँ पर सिलेबस बताता हूँ। सबसे पहले सेक्शन ए का सिलेबस जो लगभग सभी एग्जाम में कॉमन है MPPSC के लिए, क्योंकि अब यही पैटर्न जो है MPPSC सभी एग्जाम के लिए फॉलो कर रहा है, चाहे वो फॉरेस्ट सर्विस मेंस का हो, मतलब जितने ऑब्जेक्टिव एग्जाम्स हो रहे हैं उसमें सभी यही पैटर्न फॉलो कर रहा है। तो क्या पैटर्न है इसमें आप देखेंगे, पहली यूनिट जो है एमपी का इतिहास, संस्कृति और साहित्य की है, यानी history, culture, literature of MP है पूरा डिटेल में आप देख सकते हैं। इसमें एमपी का इतिहास की घटनाएं हो गई, आंदोलन हो गए, कला, संस्कृति, जनजातियां, बोलियां, त्यौहार, लोक कलाएं, है ना, साहित्यकार, उनकी रचनाएं, पर्यटन स्थल और व्यक्तित्व। तो ये है पहली यूनिट। फिर आएगी सेकेंड यूनिट। सेकेंड यूनिट जो है ज्योग्राफी ऑफ एमपी है, ज्योग्राफी ऑफ एमपी है सेकेंड यूनिट, है ना। भूगोल है मध्य प्रदेश का, जिसमें वन आ जाएंगे, फॉरेस्ट आ जाएगा, है ना, पर्वत आ जाएंगे, नदियां आ जाएंगी, क्लाइमेट आ जाएगा, है ना, खनिज संसाधन हो गए, ऊर्जा संसाधन हो गए और सिंचाई और विद्युत योजनाएं हो गई। ये सेकेंड यूनिट है। थर्ड यूनिट जो है आपकी राजनीति और अर्थशास्त्र यानी पॉलिटी और इकोनॉमी है मध्य प्रदेश की, है ना। इसमें सेंसस वाला पार्ट क्वेश्चन काफी आते हैं और मैंने टेस्ट सीरीज में ही काफी क्वेश्चन इंक्लूड करके रखे हैं, तो जो आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेंगे, है ना। इसके बाद फोर्थ यूनिट जो आएगी आपकी नेशनल इंटरनेशनल करंट अफेयर और मध्य प्रदेश करंट अफेयर, जिसमें आप देखेंगे मध्य प्रदेश का चर्चित व्यक्तित्व हो गया, जैसे अभी क्वेश्चन आए थे पीएससी प्री में भी दो क्वेश्चन थे, चर्चित व्यक्तित्व पे कि पद्मश्री इनमें से किसको मिला या मिला तो ये कौन से फील्ड से बिलोंग करता है, ठीक है। ऐसे ही योजनाएं हो गई मध्य प्रदेश की, खेल और खेल पुरस्कार हो गए, जैसे अभी नीरज चोपड़ा पे भी क्वेश्चन आए थे लेटेस्ट एग्जाम में, है ना। तो ये चीजें यहाँ पर आपको देखनी होगी, खासकर स्पोर्ट्स वाला पार्ट और एमपी का करंट अफेयर वाला पार्ट वो यहाँ पर होगा। इसके बाद फोर्थ यूनिट आएगी IT technology वाली, जिसमें इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, कंप्यूटर, मेन जो है इसमें कंप्यूटर है, कंप्यूटर के सबसे ज्यादा क्वेश्चन मिलेंगे। फिर छोटे छोटे क्वेश्चन जैसे ई गवर्नेंस पे, है ना, आपके क्वेश्चन आ जाएंगे, है ना, इंटरनेट, सोशल मीडिया पे, ई कॉमर्स पे, B to B, B to C, इस टाइप से क्वेश्चन, है ना। तो ये IT technology वाला पार्ट है, ठीक है। तो ये मिलकर टोटल कितने क्वेश्चन बनाएंगे, फिफ्टी क्वेश्चन बनाएंगे, जिसमें थर्टी फाइव क्वेश्चन आपके एम के ही होंगे और पंद्रह क्वेश्चन जो रहेंगे वो होंगे वो IT technology plus current affair के आसपास होंगे, है ना। तो ये आपका पैटर्न है सेक्शन ए का। अब आते हैं सेक्शन बी की। अब दूसरी चीज, कई बच्चों को कंफ्यूजन है कि ये किस भाषा में होंगे, तो मैं बता दूं सेक्शन ए जो रहेगा वो दोनों भाषा में रहेगा, है ना। दोनों भाषा में मतलब हिंदी में भी रहेगा और इंग्लिश में भी रहेगा, दोनों में आपके क्वेश्चन रहेंगे। जबकि सेक्शन बी जो है टेक्नोलॉजी आपका टेक्निकल वाला पार्ट, है ना, वो केवल इंग्लिश भाषा में रहेगा, क्योंकि इंजीनियरिंग आपने इंग्लिश वो भाषा जो रहेगी वो इंग्लिश रहेगी, ये ध्यान रखिएगा। अब इसमें सिलेबस देखते हैं। सबसे पहला जो सब्जेक्ट है वो है ईडीसी। सबसे पहला सब्जेक्ट है EDC, electronic device and circuit वाला जो सब्जेक्ट है, ये पहला सब्जेक्ट है ईडीसी, है ना। तो इसको मैंने बहुत डिटेल में पढ़ा है, एमसीक्यू भी मैंने इसके लगभग बहुत सारे करवाए हैं, तो वो भी आप देखना चाहें तो वो भी देख सकते हैं, है ना। तो ये आपका ईडीसी है जिसमें सब टॉपिक आप देख रहे हैं, electrons and holes in semiconductor, carrier static, mechanism of current influence semiconductor, Hall effect हो गया, जंक्शन थ्योरी हो गई, सब वीडियो यूट्यूब पे भी आपको अवेलेबल है। इसके अलावा type of diode, characteristic, bipolar junction diode, BJT हो गया, है ना, स्विचिंग सर्किट हो गए, डायोड हो गए, स्पेशल टाइप ऑफ डायोड हो गए, एफईटी हो गया, है ना। ये चीजें आपके पहले सब्जेक्ट की हैं। दूसरा सब्जेक्ट है दोस्तों नेटवर्क थ्योरी। जी हाँ, नेटवर्क थ्योरी, जिसमें आपके बेसिक न्यूमेरिकल सबसे ज्यादा पूछे जाएंगे। अब देखिए मैं आपको ये भी चीज बता दूं, ईडीसी में जनरली आपको थ्योरी क्वेश्चन ज्यादा होंगे, है ना, थ्योरी क्वेश्चन यहाँ पर ज्यादा होंगे ईडीसी, जबकि नेटवर्क में आप देखेंगे तो नेटवर्क में न्यूमेरिकल ज्यादा होंगे। नेटवर्क में क्या देखने को मिलेंगे आपको, न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन ज्यादा होंगे, कैलकुलेशन बेस्ड क्वेश्चन ज्यादा होंगे। करंट कैलकुलेट करने को बोल दिया, है ना, वोल्टेज कैलकुलेट करने को बोल दिया, रेजिस्टेंस कैलकुलेट करने को बोल दिया। तो इसमें आप देख सकते हैं अलग अलग टॉपिक हैं। इसके साथ साथ इसमें आप देखेंगे तो ट्रांसमिशन लाइन वाला पार्ट भी यहाँ पर थोड़ा सा डाला गया है, ट्रांसमिशन क्राइटेरिया, बस और कुछ नहीं है, बाकी तो पूरा नेटवर्क ही है। फिर आता है third subject signal and system. इसमें आपके जनरली न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन होंगे, थ्योरी से रिलेटेड ही होते हैं, है ना। Graph based question, Z transform जैसे सबसे इंपॉर्टेंट है, तो जेड ट्रांसफॉर्म पे क्वेश्चन आपको बहुत पूछे जाते हैं, है ना। इसके अलावा फोरियर सीरीज हो गई, है ना, उससे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तो थर्ड जो टॉपिक है वो है सिग्नल सिस्टम, ठीक है। इसके बाद फोर्थ आता है आपका ईएमटी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी, ईएमटी। अब इसमें आपके जनरली क्या होंगे, न्यूमेरिकल ज्यादा होंगे, न्यूमेरिकल यहाँ पर देखने को मिलेंगे ईएमटी में, ठीक है। इसके बाद आता है एनालॉग सर्किट एंड मेजरमेंट। अब देखिए पुराने सिलेबस में एनालॉग सर्किट अलग था, मेजरमेंट अलग मेंशन करके रखा था उसने। इसने क्या किया, एनालॉग के कुछ टॉपिक कम कर दिए, मेजरमेंट के कुछ टॉपिक कम कर दिए, दोनों को मिक्स कर दिया। तो ये एनालॉग सर्किट, एसी और एमआई है, है ना, ये दो सब्जेक्ट का मिक्सचर कर दिया उसने, है ना। तो यहाँ तक आप देखेंगे, यहाँ तक आपका क्या है, एनालॉग सर्किट है, और यहाँ से बेसिक कॉन्सेप्ट से आपका क्या एमआई शुरू हो जाता है। ये दो सब्जेक्ट को मर्ज करके उसने एक सब्जेक्ट कर दिया है, कुछ टॉपिक यहाँ पर कम किए हैं, है ना, एनालॉग सर्किट के खासकर, ठीक है। तो ये चीजें आपको यहाँ पे पूरी पढ़नी है, जैसे इसमें ट्रांजिस्टर बायसिंग, स्टेबलाइजेशन हो गया, स्मॉल सिग्नल एनालिसिस हो गया, पावर एम्पलीफायर हो गए, फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स हो गया, कैस्केड एम्पलीफायर हो गए, वाइड बैंडिंग टेक्निक हो गई, फीडबैक एम्पलीफायर हो गए, है ना। तो ये यहाँ पर आपको देखना है, ऑक्सीलेशन हो गया, ओपैम्प हो गया, उसके एप्लीकेशन हो गए। सेम यहाँ पर एम आई में आएंगे तो एरर एनालिसिस पे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, है ना। मेजरमेंट का बेसिक इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी पैरामीटर हो गया, ब्रिज मेजरमेंट हो गया, तो ये यहाँ पे आपको डिस्कस करना। छठवां सब्जेक्ट आता है डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स का। डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स का, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स में सबसे इजी सब्जेक्ट, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन यहीं से पूछे जाते हैं, है ना। इवन 10 से 12 क्वेश्चन, 15 क्वेश्चन भी इवन आप देखेंगे छत्तीसगढ़ जब ये DSP RADIO का एग्जाम हुआ है तो वहां पर भी पूछे गए हैं, है ना। तो यहाँ पर आपको बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है ये, है ना। तो इसमें आप देखेंगे पूरा का पूरा मैंने आपको पढ़ाया हुआ है, तो आप इसको बस अच्छे से पढ़िए और न्यूमेरिकल लगाइए। फिर आता है कंट्रोल सिस्टम। कंट्रोल सिस्टम में भी आप देखेंगे तो न्यूमेरिकल आपको यहाँ पर ज़्यादा मिलेंगे, थ्योरी कम मिलेगी, न्यूमेरिकल बेस ज़्यादा क्वेश्चन मिलेंगे देखने को, है ना। तो ये ध्यान रखना है। इसके बाद आता है कम्युनिकेशन सिस्टम। अब कम्युनिकेशन सिस्टम में देखिए, कम्युनिकेशन सिस्टम में क्या है, उसने एनालॉग और डिजिटल दोनों का दे दिया है, कम डिटेल में पूछा गया है। इंफॉर्मेशन थ्योरी एक टॉपिक हो गया, मॉड्यूलेशन प्रोटेक्शन हो गया एनालॉग और उसमें, है ना। तो ये चीजें आपको है। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे तो फाइबर ऑप्टिक्स कम्युनिकेशन हो गया, ऑप्टिकल कम्युनिकेशन हो गया, ये वाला एक टॉपिक हो गया। फिर इसी में देखेंगे सैटेलाइट कम्युनिकेशन हो गया, एक टॉपिक हो गया। ऐसे ही प्रोपोगेशन ऑफ वेव वाला टॉपिक हो गया। तो तीन टॉपिक ये और एक टॉपिक आपका कम्युनिकेशन सिस्टम का वो वाला। तो कुल मिला के यहाँ पर उसने तीन सब्जेक्ट, चार सब्जेक्ट को मिक्स कर दिया छोटे छोटे, और उसने कम्युनिकेशन बना दिया है, ठीक है। इसके बाद वाला जो सब्जेक्ट है माइक्रोवेव इंजीनियरिंग। माइक्रोवेव इंजीनियरिंग में आप देखेंगे तो पूरा डिटेल में ही सब्जेक्ट यहाँ पर पूरा ही आपको पढ़ना है माइक्रोवेव, ठीक है। लास्ट सब्जेक्ट अब यहाँ पर क्या किया उसने, देखिए माइक्रोवेव आपने देख लिया। लास्ट सब्जेक्ट जो है अब उसने कंप्यूटर आर्किटेक्चर एक सब्जेक्ट था, है ना, उसको क्या किया, साथ में क्या डाल दिया उसने, डाटा कम्युनिकेशन, क्योंकि पहले सिलेबस में नहीं था, है ना। डाटा कम्युनिकेशन में क्या आ गया, डाटा रिप्रेजेंटेशन, ये ऑलरेडी आपने पढ़ा है, किस ये आपने पढ़ा है डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स में डाटा का रिप्रेजेंटेशन, ठीक है। इसके बाद इसमें डाटा स्ट्रक्चर थोड़ा सा आ गया, डाटा कम्युनिकेशन नेटवर्क आ गए, LAN WAN network mode, OSI model हो गए, टीएसपी आईपी मॉडल हो गए, है ना। तो ये चीजें यहाँ पर उसने डाल दी। बाकी तो कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन और माइक्रो प्रोसेसर, ये देखिए आप 8085, 8086, ये पूरा का पूरा सेम ही है, इसमें कोई चेंजेस नहीं किए। कुछ टॉपिक आपके जैसे ये डाटा कम्युनिकेशन वाला पार्ट था वो ऐड कर दिया गया है नए सिलेबस में, पुराने में ये चीजें नहीं थी, है ना। तो ये आपके टोटल उसने कर दिए 10 सब्जेक्ट, ये 10 सब्जेक्ट और 5 वो, तो टोटल आपको 15 वो करना है। 45 दिन का टाइम है, जल्दी से प्रैक्टिस कीजिए, जल्दी से तैयारी कीजिए। हमारा कोर्स चल रहा है, अभी ऑफर में चल रहा है, 2500 रुपये में कंप्लीट कोर्स मिल जाएगा। बढ़िया वीडियो लेक्चर्स हैं, आराम से आप घर पे बैठे हुए तैयारी कर सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं। टेस्ट सीरीज भी चल रही है, वो भी ज्वाइन कर सकते हैं। होपफुली ये वीडियो आपको काम के लिए लगा हो, लाइक कर देना, शेयर कर देना, और कोई भी दिक्कत है तो आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। मिलते हैं जल्दी नई वीडियो के साथ। जय हिंद।